हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही जल्दी बनने वाला Macaroni pasta की रेसिपी। तो ये हमने कुकर में बनाया है और जो घर में टमाटर प्याज होते हैं उसी से हमने इस नाश्ते को बनाया है। तो अलग से मैंने कुछ भी नहीं डाला है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही आसान तरीका बताया मैंने और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा, यकीन मानिएगा। तो इसे बनाने के लिए हमने एक कुकर ले लिया है। अलग से पास्ता हमने नहीं उबाला है तो डायरेक्ट हम कुकर में बनाएँगे इसे। तो मैंने इसमें दो चम्मच तेल डाल दिया है, तो टेबल स्पून से आप डालें, छोटे चम्मच से दो चम्मच तेल डाल दें। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा। दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने छोटे छोटे काट लिए थे तो उसको हमने इसमें डाल दिया है। एकदम फाइन चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको हम डालने के बाद में दो तीन मिनट तक तेल में पकाएंगे। दो तीन मिनट बाद मैंने इसमें टमाटर ऐड किया है। तो मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर डाला है और मैंने दो कप Macaroni pasta लिया है। दो कप पास्ता है, उसके हिसाब से हमने ये सब डाला है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी ले रहे हैं पास्ता की तो टमाटर की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। तो टमाटर को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है और उसको हम इसमें डाल देंगे। टमाटर प्याज को दोनों चीज़ों को हम साथ में तीन चार मिनट तक पकाएंगे, सॉफ्ट हो जाए थोड़ा। तो जो पास्ता का मसाला आता है, आप Maggi मसाला भी डाल सकते हैं, पास्ता मसाला के पैकेट आते हैं, तो मैंने दो पैकेट्स डाले हैं इसमें। वो थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे। नमक आप नमक मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। तो ये मेरे बच्चे भी खाएंगे इसलिए मैंने इसमें हरी मिर्ची नहीं डाली है। आप इसमें हरी मिर्ची डाल सकते हैं, बड़े खा रहे हैं तो उन्हें स्पाइसी ज़्यादा पसंद हो तो आप तीन चार हरी मिर्ची काट के डाल दें। थोड़ा मैंने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया है और इसे हम मसाले को थोड़ी देर भुनने देंगे। तो इसमें हल्दी मिर्च तो हमने डाला नहीं है, बस एक मिनट इस मसाले को हम भूनेंगे और इसे कुकर के लीड को मैंने ऊपर से ढक दिया ऐसे ही, ताकि टमाटर और प्याज थोड़ा सा अच्छे से कुक हो जाए कवर करके। तो वो सॉफ्ट करना है हमको, तो एक मिनट मैंने कवर करके पकने दिया है। तो ये देखिए ऑयल पूरा सेपरेट हो गया है इसमें। अब इसे मैं मसाले को दिखाती हूँ। तो ये बाकी हम पास्ता के साथ में पकाएंगे तो ये प्याज टमाटर आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा हमने इसमें डाला था। तो मैंने दो बार पास्ता को धो लिया है और फिर इसमें हमने डाल दिया है। पास्ता को प्याज और टमाटर के साथ हम एक दो मिनट तक भून लेंगे, अच्छे से थोड़ा फ्राई होने देंगे। और आप चाहें तो इसमें चिली सॉस ऐड कर सकते हैं, रेड चिली सॉस एक चम्मच। तो मैंने चिली सॉस नहीं डाला है, मैंने दो चम्मच टोमेटो केचप डाल दिया है इसमें। टोमेटो सॉस या फिर टोमेटो केचप डाल दें और उसे डालने के बाद में इसे हम मिक्स कर लेंगे पास्ता के साथ।
और ये देखिए, एकदम परफेक्ट कलर है और इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद में हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये मैंने दो कप Pasta लिया है तो मैंने इसमें दो कप ही पानी डाला है। तो आप इसमें दो कप से थोड़ा कम पानी डालेंगे तो भी चलेगा। इक्वल क्वांटिटी ज़रूरी नहीं है, या फिर आप इक्वल क्वांटिटी डाल दें और बाद में इसको थोड़ा खोल कर पका लेंगे हम। तो मैंने ऊपर से हरा धनिया डाल दिया है, क्योंकि हम इंडियंस को तो हरा धनिया हर चीज़ में मस्ट है और इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है। फिर मैंने इसे कवर करके पकने दिया है। तो मैंने कुकर की लीड लगा दिया है और इसमें दो विसल आने तक इसको हाई फ्लेम पर हमने रखा है गैस को। और दो विसल आने के बाद में मैंने गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है और थोड़ी देर हम इसको ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद हम इसका प्रेशर रिलीज़ करेंगे और इसको खोल देंगे कुकर को। तो मैंने इक्वल क्वांटिटी पानी डाला था, इसलिए थोड़ा पानी इसमें अभी हमको दिख रहा है। तो आप इसमें करीब पौने दो कप डालें। मैंने एक चम्मच टोमेटो सॉस और ऐड कर दिया है और इसको हम खोल कर पकने देंगे। तो मैंने मीडियम फ्लेम रखा है गैस का और इतने में ये इसका पूरा पानी सूख जाएगा। तो हमने डायरेक्ट Pasta डाला था ग्रेवी में और ये बिल्कुल भी चिपका चिपका नहीं बनेगा, एकदम जैसा Pasta होता है एकदम खिला खिला, बिल्कुल स्टिकी नहीं बनेगा। आप बना कर देखिएगा इस तरह से और एकदम झटपट बनकर तैयार हो गया। ना ही इतने बर्तन हमें गंदे करने पड़े हैं कि अलग से बॉईल करना है, फिर उसका मसाला अलग से तैयार करना है। मैंने इसमें वेजीज़ नहीं डाले हैं, आप चाहें तो इसमें स्वीट कॉर्न ऐड कर सकते हैं, कैप्सिकम ऐड कर सकते हैं इसमें, और आप टोमेटो की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं। तो देखिए ये दो तीन मिनट में इसका पानी अच्छे से पूरा सूख गया है, ड्राई हो गया है। तो अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। थोड़ा सा पानी है तो इसको हम कवर कर देंगे। दो तीन मिनट तक ये पूरा ऐसे ही कवर रहने दें और उसके बाद में ये देखिए पूरा सूख गया है। एकदम खिला खिला Pasta बनकर तैयार होगा और बहुत ही अच्छे से कुक हुआ है, कच्चा बिल्कुल भी नहीं है Pasta. तो आप जल्दी में कुछ बनाना चाह रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रहा है क्या बनाएं, बच्चे Pasta डिमांड कर रहे हैं, तो आप इस तरह से झटपट कुकर में बना कर दे सकते हैं। तो देखिए इस तरह से Pasta बनकर तैयार हुआ है। कलर भी इसका बहुत ही अच्छा है और खाने में भी टेस्ट बहुत बढ़िया है। तो मैं आपको फोक से दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। बच्चों को आप इस तरह से लंच बॉक्स में भी बनाकर पैक कर कर दे सकते हैं लंच में, बहुत ही पसंद आने वाली है। बच्चे पूरा लंच ख़त्म करके आएंगे और चाहें तो आप नाश्ते में बनाएं सुबह शाम, सबको पसंद आएगी। तो कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी ये रेसिपी। वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।